हेलो बच्चो आज हम कक्षा साथ की हिंदी पुस्तिका ग्यान सागर का आठवा अध्याए एवरेश्ट की चुनौती का दूसरा भाग सुरू करेंगे पहला भाग हमने प्रिवेस वीडियो में कर चुका है तो आज सुरू करते हैं दूसरा भाग दूसरे दिन सारे साथ बजे सुबा लेखक हरिपाल सिंग और उनके जो सभी साथी थे आखरे सिवीर के लिए चल परते हैं साथ में उनके एक रसी था जिसके साथ वो लोग सपोर्ट के सारे चल रहे थे तो उस रसी के साथ फूर दोर्जी बंदे हुए थे उनके पीछे रावत बहुगना और साथ सेरपा थे हवाएं काफी तेज ठंड भरी हुई थी साड़े क्यार बजे सभी लोग 8512 मीटर के उचाई पर अंतिम सिवीर पर पहुँच जाते हैं किन्तु उसकी उपर की चड़ाई करनी बाकी थी और ये चड़ाई जो थी सारे 700 मीटर उची थी जो की काफी संक्री और तीखी थी रास्ते जो थे सारी चुनोतियों के बाद वे लोग आखिरकार काली चट्टाने खतम करके आगे की मार्क पर चले ही गया और लेखक सभी सदस्यों के साथ यलो बैड में प्रिवेस कर जाते हैं लेकिन अभी जो थी चुनोति खतम नहीं हुए थी अभी उनकी दूसरी चुनोति बाकी ही थी आगे उपर की चड़ाई की लेकिन उसके बाद लेखक के सिलेंडर का ऑक्सीजन जो है कहीं से लीक हो रहा था जिसके करन ने दिकत होती है तो वो लोग क्या करते हैं कि रुकते हैं और वहां पर बर्फ काटकर एक प्लेटफॉर्म जैसा बनाते हैं और वहां रुक के वे लोग जो कहते हैं पाइप में एक टेप लगाकर उस लिकेज को सॉल्प करते हैं ठीक करके आगे की और बढ़ने के लिए तैयारी सुरू करते हैं किन्तु कुछी दूरी पर बहु गुना बीमार हो जाते हैं और हो जाने के साथ ही रावत को अकेले आगे बढ़ना पड़ता हैं रावत को अपनी रसी के बीच की जगव वे लोग दे देते हैं अब परेशानी ये होती है कि जो रसी से किवल दो व्यक्तियों के लिए ही काफी था उसी रसी पे अब तीन लो चटाने और बर्फ के धेरो को पार करना सबसे बड़ा जोखिंबरा था और ये मार्ग सच में बहुत ही डरावना और चुनाती पूर्ण था इसके लिए क्या करते हैं एकदम सीरे सिखर पर नहीं पहुंचकर बलकि सिखर के कुछ मीटर नीचे ही बाई और मुर जाते हैं औ और इसमें बहुत वक्त लगा क्योंकि एक तो एक रसी के सारे ही तीन-तीन लोग पार कर रहे थे जो कि बहुत ही सतरकता के साथ जाने वाला था एक चलता तो दो जो था रसी थामे रखता और दीरे-दीरे करके वे पहुंच जाते हैं और इस जगह का नाम वे लोग टानों तक पहुंचें यहां से एक संकिन सा रास्ता चिमनी तक जाता था दीरे-दीरे वे लोग क्या करते हैं कुलहारी के साहरे जो था बर्फ पे गड़ा कर रास्ता बनाते और अपनी बूट जो की जिसमें काटे की तरह लगी हुई थी उससे गड़ा-गड़ा कर वे रा करते हुए पहुच ही जाते हैं सिखर तक तो यह था उनका जो जोकिंग से भरा और चुनाती पुर्म पूरी सिखर तक पहुचने का रास्ता बिल्कुल जो था परस पर जब अंतिम समय में पहुच जाते हैं वे लोग तो परस पर बाहे डाले एक दूसरे को साथ देते कि ताकि सभी को मतलब उच्साहित कर सके आप देख सकते हैं चित्र में भी आपको कैसे दिखाये गया है कि तीनों जब एक में बाहें डाले और आगे जब पहुच जाते तो कितने खुस होते हैं रावत ने जुकर जब वहां सिखर तक पहुच जाते तो रावत जुकर दु का एक फोटो वहां पर लगाते हैं और माला रखते हैं फुर्दोर जी जो थे वे चांदी का एक लॉकट वहां पर रखते हैं साथ ही एक भेट सरूप चॉकलेट बिस्किट मिठाई आदी सभी चीजे वहां रखकर अपने वहां तक पहुचने का परिच्छे देने के लिए वहां निसानी छोड़ जाते हैं कुछ फोटो भी वो लोग खिचते हैं कुछ समय वहां सपने की तरह बिताया हुआ उन्हें लगता है वहां पहुचकर उनकी का ऑक्सिजन जो था वो भी खतम हो रहा था इसलिए लेखक कहते हैं कि मैंने बिना समय नस्ट के फोटो खिचना शुरू कर दिया कैमरा निकाला तो वो भी काम ने कर रहा था जैसे तैसे वे जो थे सभी अपने इस अद्बूत द्रिश्सी का चितरन कर लेते हैं समय जो था सपने की तरह बीत रहा था अब अब तक हमें यहां पहुचने में पहुचे वे आदे गंटे से जादा वक्त बाद में सब क्या करते हैं वहाँ अपनी धर्ती माता को प्रणाम करके वापस लौटना चाहते थे बस वापस लौटना है उनका अंतिमकारे वज़ा था यह सोचते हुए मैं बहुत ही उत्साहित हो गया लेखा का अपने बारे में लिखते हैं मेरी उदासी का क्या यह चुके थे तो इस तरह से अंतिम में वे पहुंच के धर्तिमाता को परणाम करके वापस लौटने का सुरू कर देते हैं तो इस तरह से उनकी जो अनोखी यात्रा थी एवरेश्ट की चुनौती भरी यात्रा उसका उन्होंने इस पार्ट के माध्यम से आपको बताया है कि क्या उन्हें चुनौतीयों का सामना करना पड़ा तो इस तरह से इस पार्ट का एक्स्प्लेनेसन यही समाप्त होता है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें सेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले धन्यबाद